हेलो दोस्तो स्वागत है आपका मेरे चनल में दोस्तो आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाली हूँ चेहरे को साफ करने का एक आसान सा और घरेलू नुस्खा जी हाँ दोस्तो इस नुस्के से आप अपने चेहरे पर जमी, धूल, मिट्टी और गंदगी को बिल्कुल साफ कर सकते हैं और चेहरे को बिल्कुल क्लीन और चमकदार बना सकते हैं वो भी सिर्फ 5 मिनट में तो दोस्तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं लेकिन उसस से दोस्तों वीडियो को एक प्याराशलाइफ जरूर दीजिए तो दोस्तों अब आपको लेना है एक किलین बॉल क्या सबसे पहले हमें कोई भी नुकस यृष का बनाने के लिए दोस्तों आपको लेना होता है एक वाउल जी हाँ, हमने भीए ऐ कवाउल ले दिया है अब दोस्तों नीबू आपको बहुत यासानी से मिल जाएगा तो दोस्तों हम इसका जूस निकाल लेंगे लगभग इसमें दो चमज जूस निकलेगा दोस्तों नीबू में सिट्रिक एसिड होता है जो कि हमारी चेहरे से दूल मिट्टी प्रदूशर के कड़ जो होते हैं गंडग तो दोस्तों हमने देखो लेमन का जूस निकाल लिया है आपको भी इसी तरीके से अब आपको यह जो नीबू है आपको यह फैकना नहीं है आपको यह रख लेना है क्योंकि यह हमारे बहुत काम आने वाला है दोस्तों इसके बाद में आपको लेना होगा चीनी दोस्तों आ इसमें डालेगे. दोस्तों इसके बाद में आपको इसमें एक चीज औले रोल है व्हांनी. अगर हनी आपके पास तो आप प्यूर ले तो ज्यादा बहतर है तो दोस्तो आपको आदा चमлच हनी लेना है और इसमें हम मिक्स कर लेंगे लिए देखिए अब यह हमारा जो remedy है यह नुश्चा है हमारे चहरे के लिए अब बिल्कुल तईयार है तो दोस्तों यह हमारी चीनी घुल ना पाए पूरी तरह से हमें इसका उप्योग करना है इस हमने इसका यूज कैसे करना है दोस्तों अब हमने जो नीबू रखा था हमारा जो निचरा हुआ है हमें यह नीबू लेना है और यह इस तरीके से इस पर लेना है और अपने पेस पर आपको इसी नेबू से सर्कुलर मोशन में आपको मसाज करना है आप दो मिनिट तक इसको अपने चेहरे पर इसकरफ कीजिए दोस्तों आपको बहुत ही ज्यारदा पाइदा मिलेगा इस क्रफ करते हुए ही आपका चेहरा एकदम से साफ और निखरा निखरा होने लगेगा आपको खुद दिखेगा एक ही बार के यूज से दोस्तों आप दो मिनिट तक इसको मसाज करिए उसके बाद आप इसको ऐसे ही छोड़ दीजिए उसके बाद में आप अपने फेस को बाश कर लीजिए पानी से दोस्तों आपको एक बार के इस्तिमाग तरी बहुत ज़्यादा देखने वाला है अपने पेस पर तो दोस्तों ये वीडियो बहुत ही अच्छा है अगर आपके लिए यह उप्योंग ही हो तो दोस्तों वीडियो को एक प्याना सा बैक जरूर दे दिये